क्या BJP का डॉक्टर Mohan Yadav को मुख्यमंत्री बनाना यूपी में Akhilesh Yadav और बिहार में Tejashwi Yadav के वोट बैंक पर चोट पहुंचाना है? वेल, डॉक्टर Mohan Yadav फिलहाल मुख्यमंत्री बन रहे हैं और उनकी कई पहचान है। एक ऐसे व्यक्ति की जो 1982 से BJP से जुड़ा हुआ है, एबीवीपी से शुरुआत की, उसके बाद तीन बार के विधायक हो चुके हैं, शिक्षा मंत्री रह चुके हैं, पीएचडी स्कॉलर हैं। लेकिन इन सारी चीजों से हटकर उनकी पहचान उनके नाम में भी छिपी हुई है और ये इंडियन पॉलिटिक्स का एक ऐसा सच है जिसे आप चाहें ना चाहें लेकिन आपको स्वीकार करना पड़ता है। या ये कहानी बिल्कुल सच है। लेकिन जब यूपी में तकरीबन 10% और बिहार में तकरीबन 14% यादव हैं और लोकसभा चुनाव सिर पर है और BJP एक ऐसी पार्टी जिसके बारे में माना जाता है कि कल की तैयारी वो आज से शुरू कर देती है, कल क्या होना है उसकी प्रिपरेशन आज से, एक चुनाव जीते वो पुरानी बात है, अब नए चुनाव पर कैसे लगा जाए इसकी बिसात बिछनी शुरू हो जाती है। तो सवाल उठता है कि क्या BJP ने 2024 को ध्यान में रखते हुए यादव वोट बैंक पर यह चोट पहुंचाने के लिए, कहें कि अखिलेश और तेजस्वी के यादव वोट बैंक पर चोट पहुंचाने के लिए यह कदम उठाया? इस बीच में आपको याद होगा जातीय जनगणना का जिक्र बहुत चल रहा था, ओबीसी वोटर्स की ताकत का जिक्र चल रहा था, लेकिन जैसे ही डॉक्टर Mohan Yadav का नाम निकलकर सामने आया, बहुत सारे यूथ ऐसे हैं यादव वो कास्ट से जो कह रहे हैं कि हम BJP को वोट देंगे, और उनमें से भी बहुत सारे ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि अगर राजस्थान में भी सीएम बना दिया गया बालकनाथ जी को, जो खुद एक यादव हैं, तो फिर शायद BJP का वोट बैंक जो है वो और ज्यादा बढ़ सकता है। और यहीं से मेरे जहन में सवाल शुरू होता है कि क्या BJP के अंदाज में अगर कहें तो BJP वाले कहते हैं ना कि मास्टर स्ट्रोक हमारा है, क्या इसे आप मान सकते हैं? वेल, हो सकता है शायद ये पूरी तरह से सच ना हो, या ये हो सकता है कि यूपी बिहार का वोटर जो है उसका मिजाज Madhya Pradesh के वोटर के मिजाज से अलग हो, लेकिन Madhya Pradesh में या कहें कि यूपी बिहार के बाहर BJP का एक बहुत लॉयल यादव वोटर है, लॉयल यादव वोटर मैं कह रहा हूं। Madhya Pradesh में BJP को 48% यादवों के वोट मिले, जबकि कांग्रेस को 40% और समाजवादी पार्टी को 0.46%। तो समाजवादी पार्टी का अस्तित्व जो है वो यहां तो नहीं था, ये क्लियर हो गया है। आम आदमी पार्टी 0.54 थी, ऐसे अलग-अलग लोग थे। लेकिन जब आप बिहार और यूपी में आते हैं तो Tejashwi Yadav की पॉलिटिक्स या फिर Akhilesh Yadav की पॉलिटिक्स जो है वो केवल दो फैक्टर पर टिकी होती है, एक एम, दूसरा वाई। एम माने मुसलमान, वाई माने यादव वोट बैंक। और यहीं से सवाल शुरू होता है कि अगर BJP इस वोट बैंक को डेंट पहुंचाने की कोशिश करती है तो क्या इसका प्रत्यक्ष तौर पर लाभ BJP को हो सकता है उस लोकसभा चुनाव में जिसमें ऑलरेडी हम ये मानते हैं कि लोकसभा चुनाव में जो वोटर है वो पीएम मोदी को देखकर वोट करता है, विधानसभा में भले इधर उधर वोट करे लेकिन लोकसभा में मोदी। अदरवाइज इस फैसले का मतलब क्या था? क्योंकि Shivraj Singh Chouhan एक पॉपुलर लीडर हैं, चार बार के मुख्यमंत्री रह चुके थे, इस बार भी उनकी तमाम जो मेहनत थी वो नजर आ रही थी, लेकिन इसके बावजूद डॉक्टर Mohan Yadav का नाम निकल कर आना और कहा जाता है कि संघ ने उनके नाम का प्रस्ताव रखा, BJP के तमाम बड़े नेता जो हैं उनके नाम पर सपोर्ट करते नजर आए और उसके बाद उनको आगे बढ़ा दिया गया। और उसके बाद तमाम सोशल मीडिया जो यादव इन्फ्लुएंसर्स हैं, जो ट्विटर पर दिन रात यादव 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 लिखते रहते हैं, उनके तमाम हमने ट्वीट्स पढ़े जिसमें वो लिख रहे थे कि अगर BJP ने राजस्थान में भी यादव को आगे कर दिया तो उनका वोट BJP को जाएगा। और वहीं से मेरे जहन में सवाल शुरू हो गया कि क्या BJP ने वो काट निकाल दी है? क्योंकि ओवैसी को कई बार मैंने कहते हुए सुना कि मुसलमान सपा को वोट कर देता है, लेकिन उनका जो अपना वोटर है वो उनके साथ इंटैक्ट नहीं है, वो धीरे धीरे खिसक रहा है और ये एक बहुत बड़ा डेंट उनको होता है, इस वजह से वो जीत नहीं पाते। अदरवाइज नंबर गेम में दिखता है कि एम वाई साथ हो गए तो वो क्लियर हो जाएंगे। Akhilesh Yadav कोशिश भी कर रहे हैं कि इसको हो। फिर मैं कह रहा हूं इतना आसान नहीं है, लेकिन एक मैसेज, क्योंकि जो हार्डकोर वोटर होता है किसी भी पार्टी का, चाहे वो BJP का हो, सपा का हो, आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, बसपा, किसी का भी, वो उन्हीं के साथ रहता है। वोटर वो मैटर करता है, वो जो दस परसेंट वोटर होता है ना, जिसका मन डोलता रहता है, वो जो अपने हित की बात करता है, अपने नेता की बात करता है, उसका मन डोलना रहता है और उसी के सहारे खेल होता है। और शायद लगता है BJP उन्हीं को टारगेट कर रही है। बिहार जहां चौदह पॉइंट दो, हालांकि बिहार में BJP ने इससे पहले भी ऐसा किया था दो हज़ार बीस में, अगर आपको याद हो तो यादव वोट बैंक की सेंधमारी के लिए उन्होंने रामकृपाल यादव और नित्यानंद राय को सामने किया था। दोनों BJP के नेता थे और उसके बाद BJP को फायदा हुआ था और जबरदस्त फायदा हुआ था। आप याद कीजिए लोकसभा चुनाव जो थे वहां पर चालीस में से उनतालीस सीटें ऐसी थी जो एनडीए ने जीत ली थी। बिहार में यादव वोटर ज्यादा है और वहां पर भी एक बड़ा वोट जो है वो लोकसभा के इलेक्शन में BJP को मिल जाता है। विधानसभा इलेक्शन में अक्सर वो Tejashwi Yadav की पार्टी की तरफ जाते हैं। लेकिन फिर यही सवाल है कि अगर सारे यादव मतदाताओं में एक हिस्सा भी BJP खिसकने को तैयार हो जाती है तो क्या इसका नुकसान महागठबंधन को होगा? क्योंकि BJP कोशिश यही कर रही है। And same goes with Akhilesh Yadav. UP में तकरीबन पच्चीस करोड़ आबादी है। इस पच्चीस करोड़ आबादी में तकरीबन नौ से दस फीसद आबादी ऐसी है जो BJP की तरफ है। तमाम ऐसे युवा लड़के हैं जो पॉपुलर हो रहे हैं, BJP ये दावा करती है कि वो हमारी तरफ है। आपने हाल फिलहाल में देखा भी होगा, हरियाणा में भी एलविश यादव को BJP के नेताओं ने खुलकर समर्थन किया था। और ये तमाम जो चेहरे BJP सामने ला रही है, इनसे BJP उम्मीद करती है कि यार अलग अलग स्टेट में जो जहां जितना भी पावरफुल है, मतलब जो सीएम बनाने लायक है वो सीएम के लेवल पे, जो इन्फ्लुएंसर वाला है उसकी पॉपुलैरिटी को गेन करके या अलग अलग करके, क्या एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग है? वेल, शॉकिंग है, मतलब एक नजरिया तो यही नजर आता है कि इसके पीछे सोच यही है। अब कितना सक्सेस होगा, कितना फेलियर होगा, ये आपसे बेहतर कोई बता नहीं सकता। हमें लगा हम आपसे पूछते हैं, आपका इस पर टेक।